Welcome guys, welcome in TechMalasi. और आज के इस वीडियो का एजेंडा होने वाला है रिएक्ट की बात करूँ मैं या नेक्स्ट की बात करूँ, प्योरली वो JavaScript ही है इंटरनली। तो उसके अंदर हम हैंडल uh, किस तरीके से Destructuring को करेंगे, तो यानी कि what is destructuring in JavaScript and React, ये इस वीडियो का एजेंडा होगा। और इसको मैं स्टेप बाय स्टेप हर एस्पेक्ट पर एक्सप्लेन करूँगा कि इसका क्या मतलब होता है। और ये आपका आर्टिकल अवेलेबल है मेरी साइट पर M M Mantra dot com, और यहाँ पर है understand React JavaScript destructuring. And in क्या होता है कि स्मॉल वे में बता दूं कि ये एक फीचर है ई एस सिक्स। इससे पहले जो Destructuring होती थी वो बेसिक Destructuring थी, लेकिन ये ई एस सिक्स का फीचर है ECMAScript 2015 that simplifies the process of extracting values from array and objects. यानी कि Arrays में से एंड ऑब्जेक्ट में से अगर कोई पर्टिकुलर की या पर्टिकुलर वैल्यूज़ को आपको एक्सट्रैक्ट करना है तो ई एस सिक्स के अंदर एक अलग तरीका है वैल्यू को फेच करने का, that is called destructuring, right. पहले हम वैल्यू कैसे एक्सेस करते थे, old way and the new way, दोनों को हम कंपेयर करेंगे। यहाँ पर आप पूरे आर्टिकल को आप पढ़ सकते हो, इसमें सारे एग्जाम्पल है, बेसिक डाटा स्ट्रक्चरिंग क्या होती है एंड then skipping values, इन सब का मैं प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। थ्योरेटिकल पार्ट के लिए आप यहाँ जा सकते हो। ओके, तो लेट्स do practical. और इससे पहले मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आप लोगों से कि आ, मैं जो प्रोजेक्ट रन करूँगा that is the V T React project, वो ऑलरेडी मैंने इंस्टॉल कर रखा है। और, और अगर आपको उसमें कोई हेल्प चाहिए तो आप मेरी साइट पर जा सकते हो। यहाँ पर जाके आपको एक चीट सीट मिलेगी, नीचे और चलते हैं, ये है React J S Vite command sheets, right. यहाँ पर आप जाओगे तो यहाँ पर जाके आपको जो बेसिक कमांड्स होती है कि how to installed Vite app in your project, तो N P init Vite at the rate latest, ये सारी कमांड्स जो बेसिक्स uh, होती है यहाँ पर मिल जाएंगी। ठीक है, कोई प्रॉब्लम हो तो you can comment. Okay, तो प्रैक्टिकल में uh, मैं app dot J S S file को ही मेन फाइल मान रहा मानते हुए यहाँ पर सारा प्रैक्टिकल आपको शो करूँगा। आप वैसे सिंपल JavaScript की अगर फाइल है वहाँ पर भी कर सकते हो और किसी भी एक कंपोनेंट में। मेरे मेरा मेन एम है कि I need to make you understand what is destructuring in all aspects, right. आप प्रैक्टिकल कहीं पर भी किसी भी तरीके से कर सकते हो। फॉर एग्जांपल हम छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, जैसे मैंने अभी आपको अपनी साइट पर ही बताया ही है कि जो स्ट्रक्चरिंग है extracting values from array and objects. तो पहले एरे का एग्जांपल ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक एरे है the constant and languages.
equal to, और यहाँ ले लेते हैं, हमारे पास है एक React.js comma next.js comma JavaScript, और ये कुछ भी हो सकता है, मतलब यहाँ पर नंबर भी हो सकता है, you know very well the array is collection of different data types. Okay, and then आपका डॉट नेट। ओके, तो अगर मैं ओल्ड वे की बात करूँ एक्मा स्क्रिप्ट से पहले, तो आप अगर आपको एक्सेस करना है next.js को या JavaScript को, तो आपको पता है इनके जो लोकेशंस होती हैं एरे की बात करें तो यहाँ से स्टार्ट होती है, this is zero, this is one, two and three. Okay, तो एक्सेस करने का तरीका बहुत सिंपल है, इसको यहीं ले लेते हैं एग्जांपल के तौर पर। ये तो आपको पता है कि how to print any value in J S X H T M L. तो लैंग्वेजेस आपको कर्ली ब्रेस से स्टार्ट करना है, कर्ली ब्रेस बंद करना है, लैंग्वेजेस ब्रैकेट में यहाँ पर आप जीरो लगाओगे, ठीक है, एंड देन वन लगाओगे। तो रूल वेरी सिंपल, आपको ब्रैकेट स्टार्ट करना है, bracket in denotes to array, और उस एरे का नाम देना है, कौन सी लोकेशन, जीरो की बात हो रही है एंड देन वन की बात हो रही है, और आप इसके तरीके से आपने डाटा को फेच कर लिया। आप देखें जरा इसका result, that is React J S and next J S. इसमें बी आर भी लगा के दिखा देता हूँ आपको, ये देखो। ओके, तो this is very simple, you already know this fact कि how to fetch data from the array and objects. और यही कॉन्सेप्ट मैं Objects में भी लेके चल सकता हूँ अगर मैं कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पर बनाता हूँ। लेकिन हम सीधा मेन टॉपिक पर बात करते हैं, Destructuring. और Destructuring क्या है, यही यही Destructuring है एक्चुअली में, कि आपने एरे में से कुछ पर्टिकुलर वैल्यू को फेच कर लिया, लेकिन एक्मा जो ई एस सिक्स है वो कैसे काम करेगा। फॉर एग्जाम्पल कॉन्स्ट, अगर एरे है तो याद रखना ब्रैकेट लेफ्ट की तरफ, ये रूल्स याद रखना, मैं बात कर रहा हूँ ये इक्वल, इक्वल के लेफ्ट में अगर आप ब्रैकेट दे रहे हो तो this is the syntax of destructuring, right. और यही चीज़ आपको यहाँ पर भी मिलेगी, is a syntax that allows you to unpack values from arrays और properties from objects into distinct variables. ठीक है, तो इसका अब यहाँ पर क्या मतलब है, अब एरे का नाम क्या है, लैंग्वेजेस। अब आप ये बताओ कि इस लैंग्वेजेस से आप जो फेच करना चाहते हो वो कौन सी वैल्यू को फेच करना चाहते हो, जीरो वन टू थ्री। तो इसका एक सीक्वेंस है, ऑर्डर इज वेरी इंपॉर्टेंट। आप यहाँ सबसे पहले लिखोगे, कुछ भी लिख सकते हो, ये ध्यान में रखना। मैंने लिख दिया एक्स कॉमा वाई, सॉरी, ठीक है, मैं तो अभी छोटा सा एग्जांपल बता रहा हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को पूरी तरीके से देखो, आगे सारा कन्फ्यूजन दूर होगा। एक्स की जगह आप कुछ और भी लिख सकते हो, that that should be readable. ठीक है, अभी एक ही लेके चलता हूँ मैं और आउटपुट देखते हैं पहले। Array, there is array, error, sorry, ये देखो the const is not defined, spelling कुछ गलत हो गई है। This is React JS. तो देखो रूल क्या है, आपके पास कोई भी एरे होगा, ऑर्डर याद रखना, पहला है जीरोथ लोकेशन, फिर first location and then second location. तो जब आप लेफ्ट हैंड में एक ब्रैकेट दे देते हो तो ये सीधा सीधा इंडिकेट करता है आपका the topic is destructuring. उसी टाइम ये Destructuring कर देगा according to ECMAScript E S six. और यहाँ पर जब आप एक सीक्वेंस देते हो तो लैंग्वेजेस में जो ये पहली वैल्यू होगी रिएक्ट, वो एक्स में असाइन हो जाएगी, जिसको मैं पहले जीरोथ लोकेशन बोल रहा था, और दूसरी वाई पर। तो इससे देखो एक चीज़ तो प्रूफ होती है कि यहाँ पर जो आप नेमिंग करते हो वो कुछ भी हो सकती है, वो नेमिंग आप कुछ भी दे सकते हो, इवन आप ऐसे भी लिख सकते हो React.js एंड वाई, और मैं यहाँ पर React.js एंड वाई भी ले लेते हैं, वाई। देखो दोनों प्रिंट हो गए। ओके, तो देखो एक कंफ्यूजन तो मैंने पहले ही आपको दूर कर दिया, मैंने एक सिंटैक्स आपको बहुत क्लियर कर दिया कि यहाँ पर जो नेम होंगे वो अपने अकॉर्डिंग आप कुछ भी रख सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि वही नाम लेने हैं, आप अपने यूज़ के अकॉर्डिंग जो भी नाम आपको लगता है कि जो सूटेबल होगा, रीडेबल होगा, वो ले सकते हो। इवन इसको रीनेम भी करना है, जैसे री वाई है, वाई कॉलन लैंग्वेज अंडरस्कोर सेकंड, नहीं इसमें तो नहीं शो करूँगा, नेक्स्ट में करता हूँ आपको, अ, मतलब ऑब्जेक्ट में करके दिखाऊंगा। अभी इसको ऐसे रहने देते हैं। रीनेमिंग का क्या मतलब है अभी मैं बात करूँगा उसके ऊपर। ओके, तो ये आपका एरे का एग्जाम्पल था, और इसी में आप किसी भी टाइप के Arrays, नेस्टेड या कुछ भी आप ले सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर जाके आपको ये बेसिक एग्जाम्पल जो मैंने आपको बताया, ठीक है, एंड then okay, अब इसमें सीक्वेंस पूरा ले लेते हैं, language two comma language three comma language four, two three four, और ये टू होगा, ये थ्री होगा, ये फोर होगा।
ये React.js इसमें गया, next.js लैंग्वेज 2 में, JavaScript लैंग्वेज 3 में, और यहाँ पर आपका एक्चुअली में लैंग्वेज 4, ये देखो, ठीक है, जिस सीक्वेंस में था वही आ रहा था। हाँ, अगर <clears throat> आपको किसी की ज़रूरत नहीं है, आप उसको स्किप करना चाहते हो तो आप ऐसे कर सकते हो, ब्लैंक ब्लैंक एरे आ गई, एरर आ गई, तो आप इसको छोड़ दो। This is JavaScript and dot net. तो इसलिए मैं, अ, ये बोल रहा हूँ कि what is important, important is your sequence, और जो नहीं लेना है आप उसको ब्लैंक कर सकते हो, छोड़ सकते हो, और देन आप उसको यूज़ करना है उस तरीके से आप कर पाओगे। ओके, तो this is a very very basic example, और इसमें आई थिंक ऐसा कोई रॉकेट साइंस नहीं है। सिर्फ अगर सिंटैक्स आप समझ गए, मैंने क्या किया, इक्वल टू से पहले यहाँ पर एक एरे का, अ, एरे लगा दिया, यानी कि ब्रैकेट स्टार्ट ब्रैकेट बंद, और राइट में हमेशा याद रखना दो ही चीज़ें आ सकती हैं, या तो ये एरे होगा, ठीक है, जो राइट पर हम लिखने की बात कर रहे हैं वो Destructuring में, वो तो या एरे होगा और या Objects होंगे, हम इनकी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो मेरे एग्जाम्पल में एक एरे था और देन इसको हमने शो करवा दिया और एग्जाम्पल आपके पास है। ओके, तो क्या यही काम जैसे हमने यहाँ पर बताया, ये भी मैंने बता दिया। और डिफ़ॉल्ट वैल्यू का क्या मतलब होता है ये भी मैं क्लियर कर दूँ कि फॉर एग्जांपल इसमें आपका है ही नहीं, सिर्फ एक लोकेशन है, मान के चलो दिस इज फर्स्ट, तो क्या मैं सेकंड यूज़ कर सकता हूँ इस तरीके से? यहाँ पर मैंने फर्स्ट ले लिया और यहाँ पर मैंने सेकंड ले लिया। अब क्या होगा, could you tell me, comment करके बताइए कि यहाँ पर तो सिर्फ ओनली जीरोथ लोकेशन है और मैंने उसमें से डी स्ट्रक्चर फर्स्ट के अंदर कर दिया, लेकिन सेकंड तो है नहीं, तो यहाँ पर क्या आएगा? तो अगर मैं इसको रन करता हूँ और अगर आप देखते हो this is only React JS, लेकिन यहाँ पर अगर आप चाहते हो कि सेकंड भी प्रिंट हो तो आप उसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू रख सकते हो। This is the default value, this is this is what I wanted to tell you. तो आपको ये भी क्लियर हो गया कि what is the meaning of default value, आप कैसे यूज़ करोगे डिफ़ॉल्ट वैल्यू का सिंटैक्स। ओके, तो ये, अ, एरे से रिलेटेड था। अब यही कॉन्सेप्ट मैं आपको, अ, Destructuring का ऑब्जेक्ट में भी बताता हूँ। तो सिंटैक्स क्या है ये ध्यान में रखना कि जब हम, अ, एरे की बात करते हैं, when we talk about array, right, तो जो ये है इक्वल टू से पहले आएगा, और जब हम ऑब्जेक्ट की बात करते हैं तो ऑब्जेक्ट का सिंपल ये है, बस इतना समझना है आपको। बहुत सिंप्लीफाई करके मैं आपको दिखा रहा हूँ कि this is called, uh, array destructuring और this is called object destructuring. Equal to से पहले ब्रैकेट और इक्वल टू से पहले आपका करली ब्रेसेस, ठीक है। तो अब एक छोटा सा एग्जांपल मैं इसको हटा रहा हूँ।
और ये सारे देखो एग्जांपल आपको यहाँ पर मिल ही जाएंगे, मेरी वेबसाइट पर जाओगे तो डिफरेंट टाइप के examples you can get it. तो मैं फ़िलहाल अपने प्रोग्राम से उन सारे चीज़ों को हटा देता हूँ और सिंपल मेन कॉन्सेप्ट में बात करते हैं। एक ऑब्जेक्ट ले लेते हैं कॉन्स्ट और एम्प्लॉय, ठीक है। ऑब्जेक्ट का सिंटैक्स क्या होता है, बहुत सिंपल है। करली ब्रेस से स्टार्ट करेंगे, करली ब्रेस बंद करेंगे और that is called the key value pair. तो की का नाम क्या है, सपोज नाम हो गया TechMalasi, कॉमा, और आपने यहाँ पर रख दिया TechMalasi, और यहाँ पर आपने रख दिया ईमेल TechMalasi at Gmail dot com, ठीक है। तो एक की ये हो गई और एक की ये हो गई, और इसके अंदर हम कुछ नेस्टेड भी कर सकते हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पर बता दूँ, सपोज इन्फो, एक इन्फो नाम का मैंने ऑब्जेक्ट बनाया और उसके अंदर दोबारा से एक ऑब्जेक्ट यहाँ पर डिफाइन कर दिया, एक की बनाई इन्फो, और यहाँ पर, और यहाँ पर मैंने अपना मोबाइल नंबर दे दिया। ये जस्ट फॉर द सिंप्लिसिटी, आप अपने नीड के अकॉर्डिंग कुछ भी रख सकते हो। The main aim is to understand the destructuring objects with nested. Nested भी मैं एक साथ ही मैं आपको बता दूंगा, एंड देन एड्रेस, या मैं सिटी ले लेता हूँ, ठीक है। और इसी तरीके से आप कितनी भी की नेस्टेड कर सकते हो और यूज कर सकते हो। तो main aim how to destructure this concept, आप कैसे करोगे? तो पहले बहुत सिंपल लेके चले। अगर मुझे इसमें से नेम प्रिंट करना है तो ऑब्जेक्ट के रूल्स क्या होते हैं, एज यू नो, कमेंट में बता सकते हो आप क्या। एम्प्लॉय है, इसका नेम प्रिंट करना है तो सिंपल जो बेसिक है ओल्ड वे, आप ऑब्जेक्ट का नाम लिखोगे, टू लिखोगे और एन ए एम ई नेम लिखोगे, वेरी वेरी सिंपल। और देन मैं इसको यहाँ पर लेके चलता हूँ, ये आ गया आपका TechMalasi, ठीक है। और अच्छा, क्या ये पॉसिबल है कि अगर मैं इसमें ब्रैकेट लगा दूं और यहाँ पर मैं जीरो लोकेशन लिखूं तो क्या होगा? Error, not possible. ओके, अगर मैं यहाँ पर की का नाम नेम दे दूं TechMalasi, तो ठीक है। तो there are the two rules, आप डायरेक्टली ब्रैकेट लगा के आप उस की को भी डिफाइन कर सकते हो और अदरवाइज डॉट लगा के आप उस की के नाम को एक्सेस कर सकते हो, दिस वन। और अच्छा, मुझे इन्फो एक्सेस करना है तो इन्फो एरर, क्योंकि वो ऑब्जेक्ट है, देन डॉट लगाया, then mobile, mobile number print हो गया। ओके, तो these are the basic rules. I think, I hope कि ये चीज़ तो आपको पता होनी चाहिए पहले से कि ऑब्जेक्ट को एक्सेस करेंगे, लेकिन according to destructuring and ECMA concept हम इसको कैसे करने वाले हैं, कॉन्स्ट। और अब देखो ये यही रूल्स आपको समझने, बस इतना सा आपको ध्यान में देना कि अब ये वाला ब्रैकेट लगेगा करली ब्रेस, नॉट एरे वाला, and equal to this one and employee.
ठीक है, अब इसमें से मुझे क्या-क्या फेच करना है, तो डेफिनेटली हमेशा लेफ्ट में की का नाम आएगा, name comma email comma info. Okay, तो मैंने यहाँ पर सारे के सारी चीज़ों को, अ, पहले ही, अ, डी स्ट्रक्चर कर दिया, and then if I need to use, तो सिंपल क्या करना है आपको, नेम ईमेल ईयर लगा लेते हैं, ठीक है, और गैस करो कि इन्फो मैं कैसे एक्सेस करने जा रहा हूँ, इस तरीके से, एरे मतलब एरर है मेरे पास, तो डॉट लगाएंगे एंड then सिटी, इस बार सिटी ले लेता हूँ, वेरी सिंपल। ओके, तो TechMalasi, then email, then New Delhi, it's very very simple way. देखो खुद सोचो कि Destructuring से आपने एक बहुत बड़े सिंटैक्स को छोटे सिंटैक्स में कन्वर्ट कर दिया और थोड़ा इजी बना दिया। मतलब मैंने पहले ही उन सारी चीज़ों को डी और इसका सबसे इंपॉर्टेंट यूज़ क्या है अगर मैं इसकी बात करूँ, this is very important role when it comes to API dealing, ये ध्यान में रखना, क्योंकि जानते हो एपीआई हमारा एक्चुअली जेसन, अ, फॉर्मेट ही होता है और उसमें से की वैल्यू का पेयर होता है, तो उसमें से डाटा को फैच करने का जो तरीका होता है वो आपका इस तरीके से हमारे लिए बहुत ही ईजी हो जाता है उस सिंटैक्स को डील करने पे। <coughs> ओके, तो I think ये चीज़ भी आपको क्लियर हो गई कि, कि मैंने इसको कैसे डीस्ट्रक्चर किया। ओके, अब यही चीज़, अ, इसका इंपॉर्टेंट क्या है, मतलब एक तो मैंने आपको यहाँ बता दिया, अ, मैंने, अ, it comes to API dealing, इसको थोड़ा सा और वो ले लेते हैं। और दूसरा क्या होता है, when objects as a parameter in functions. जानते हो Functions में हमें बहुत सारे, अ, पैरामीटर पास करने पड़ते हैं, लेकिन हम जब Destructuring की बात करते हैं और Functions पर डील करते हैं तो ये काम हमारे लिए बहुत ईजी हो जाता है। कैसे, तो छोटा सा एग्जांपल यहाँ लेते हैं कि आपके पास एक फंक्शन है, फंक्शन CRM, ठीक है। अब इस फंक्शन पर मुझे, अ, नीड है इन सारे वेरिएबल की, नेम, ईमेल, मोबाइल। तो डेफिनेटली मैं ये तो नहीं करने जा रहा हूँ, इसको यहाँ से हटा देती हूँ और अभी के लिए फ़िलहाल मैं यहाँ से हटा देता हूँ सारी चीज़ों को। तो मैं क्या इसको कुछ ऐसा डील करने वाला हूँ कि मैं यहाँ पर इसको कॉल करता हूँ CRM bracket के अंदर और मैं यहाँ से एम्प्लॉय डॉट ऐसे भेजूँ नेम, तो ये तो ओल्ड मेथड हो गया। तो how, uh, Destructuring helps when dealing the Objects in functions. तो उसमें सिंपल क्या करना है, आपको अपने ऑब्जेक्ट का नाम पास कर देना है, this one employ, बस इतना करना है। और इसको एक्सेस कैसे करेंगे यहाँ पर, <coughs> वही, क्योंकि Destructuring हमेशा करली ब्रेस में होती है। और क्या एक्सेस करना है, name comma email comma info, very sim very simple, ठीक है। और कंसोल करके दिखा देता हूँ मैं इस बार, वैसे तो चाहो तो मैं वहाँ भी रिटर्न करवा सकता हूँ अगर करना चाहें तो, रिटर्न नेम, चलो फिलहाल तो ना मैं आपको कंसोल ही करा देता हूँ, log name email info dot mobile, और यहाँ पर कर देते हैं डॉट सिटी, वेरी सिंपल। आप खुद सोचो, मैंने यहाँ से ऑब्जेक्ट पास किया, then ये यहाँ पर मैंने एक्सेस कर लिया, इनके Destructuring कर ली और then इसको यहाँ पर यूज़ कर लिया। इसका भी मैं एक बहुत सिंपल और मेथड बताऊंगा। मैं अभी भी क्या कर रहा हूँ, ओल्ड मेथड यूज़ कर रहा हूँ कि info dot mobile info dot city, लेकिन पहले आउटपुट देख लेते हैं। कंसोल में दिखेगा ना इस बार, ये देखो मेरे पास आ गया सारा, वो एरर को छोड़ देते हैं। देखो नेम भी प्रिंट हो गया, ईमेल भी आ गया, इन्फो भी आ गया, then so on, ये सारी चीज़ें मेरे पास प्रिंट हो गई हैं। ठीक है, मोबाइल नंबर भी आ गया, सिटी भी आ गई। तो I think इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। और देखो अगर आपके पास Nested Destructuring होती है तो इसको एक और तरीके से मतलब आप यूज़ कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो कि मैंने इसको यहाँ पर इन्फो डॉट लगा के यूज़ कर रहा हूँ। आप यहाँ क्या कर सकते हो, इसमें लगाओ कॉलन और फिर अगेन एक ब्रैकेट बना दो और यहाँ पर दे दो कि उस इन्फो के अंदर भी कौन सी की की बात कर रहे हैं, मोबाइल कॉमा सिटी, सिंपल। अब यहाँ पर आपको ये डॉट नहीं लगाना पड़ेगा, मोबाइल डायरेक्टली एक्सेस हो गया, आप इसको ऐसे लिख सकते हो एंड then आपका सिटी एक्सेस हो गया, इन्फो सिटी लिख सकते हो। ओके, ये देखो एक ही बात है। ओके, तो इतने अगर ना आपको रूल्स पता चल गए, मतलब as a JavaScript developer और रिएक्ट में भी आपने काम किया होगा, कि ये चीज़ें अगर आप एक्सेस करना सीख गए, जैसे मैंने यहाँ पर आपको बताया कि ऑब्जेक्ट को कैसे मैं डीस्ट्रक्चर कर रहा हूँ, एरे को कैसे डीस्ट्रक्चर कर रहा हूँ, तो आप जस्ट ट्रस्ट मी, जब आप रिएक्ट के बड़े प्रोजेक्ट्स में काम करते हो वहाँ पर स्टोर आता है, एपीआई रेस्पॉन्स की बात आती है और आप इन सिंटैक्स को जानते हो तो definitely you will feel more comfortable कि अगर आपको कॉन्सेप्ट ही नहीं पता है तो डेफिनेटली आप बहुत प्रॉब्लम में रहोगे। आप एक ऐसे सिंटैक्स को यूज़ करोगे जो ओल्ड फॉर्मेट का है और ये न्यू फॉर्मेट से डेफिनेटली आपकी लाइफ, आपका कोड ईजी होने वाला है। ओके, अब इसमें बस मैं एक चीज़ और आपको बता दूं कि जैसे मैंने अभी आप बात करी थी एपीआई रेस्पॉन्स, तो एपीआई रेस्पॉन्स का क्या मतलब होता है, बहुत सिंपल सी बात है ना। आ, आप यहाँ पर ये समझ लो कि ये मेरा कुछ एपीआई रेस्पॉन्स आया हुआ है किसी एपीआई से, ठीक है, और उसके अंदर आ, आपके पास क्या होता है, जनरली एक डाटा की होती है, यहाँ पर एक मैसेज होता है, आ, क्या नाम है, एमएसजी, और उसमें क्या होता है, सक्सेस, कुछ ऐसा फॉर्मेट होता है ना आपका, और स्टेटस, और स्टेटस वन और कोड 200, सर्वर को 200 है, एंड then हमारे पास डाटा और डाटा की होती है, और इसके अंदर भी उन्होंने क्या दे दिया, एम्प्लॉय है, यहाँ ले लेते हैं, एम्प्लॉय की इंफॉर्मेशन यहाँ डाल दी। मैं अभी और थोड़ा सा एग्जांपल, ठीक है, यहाँ चले गए और यहाँ पर क्या करा, यहाँ पर आपने नेम ले लिया, एन एम ई नेम और TechMalasi, और देन आपने यहाँ पर ईमेल ले ली malasi at Gmail dot com, ठीक है। और इसको कितना भी मैं नेस्टेड बना सकता हूँ, मैंने यहाँ पर करके आपको सिंपल फॉर्मेट में दिखाया। ओके, अब इसको कैसे यूज़ करना है, आपने यहाँ से इसको लिया, एपीआई रेस्पॉन्स यहाँ पर डाला। ओके, अब मैं इसको फंक्शन में ना करके फंक्शन को हटा देते हैं, यहीं प्रिंट करवा के दिखा देता हूँ। मेरे को तो आपको सिंपल फॉर्मेट में दिखाना है, ठीक है। तो आप इसको कैसे डीस्ट्रक्चर करेंगे, कॉन्स्ट, ये ब्रैकेट लगा, आपको क्या क्या चाहिए, एमएसजी कॉमा स्टेटस और डाटा के अंदर डाटा की है, तो मैंने अभी आपको बताया था कि, कि सिंटैक्स कैसे लिखना है आपको, डाटा कॉलोन और फिर ब्रैकेट लगा देना है, और उसमें से क्या उठाने जा रहे हो आप, एम्प्लॉय, ठीक है। एम्प्लॉय ऐसे भी आप ले सकते हो और एम्प्लॉय को एक्सेस कर सकते हो आप। अच्छा सॉरी, ये मेन चीज़ तो मैंने बताई नहीं, इक्वल टू एपीआई रेस्पॉन्स, ठीक है, अब आ गया। अब एम्प्लॉय को मुझे प्रिंट करना है तो मैं यहाँ पर डेफिनेटली इसको ऐसे प्रिंट कर सकता हूँ, डॉट क्या उठाना है उसका, नेम।
कुछ एरर आ गई है, नेम वो पढ़ नहीं पा रहा है, इसके पीछे का क्या रीज़न है। डाटा के अंदर एक की मिली, अच्छा एम्प्लॉय की स्पेलिंग गलत है, ये कॉपी करते हैं, इसको यहाँ पर डाल देते हैं और अब उसने नेम को पढ़ लिया, ठीक है। और एक लेवल पर और जाना है तो नेम के बाद अगेन आप क्या कर सकते हो, कॉलन लगा सकते हो, फिर ब्रैकेट लगा दो और फिर किसको, नेम कॉमा ईमेल को ऐसे भी एक्सेस कर सकते हो, जो मैंने आपको बताया कि कितनी भी लेवल पर Destructuring हो सकती है। And then very simple, name comma email, this is name और this is email. It's very very simple guys. अब खुद बताओ कि आपको क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर, अगर लगता है तब भी आप मुझे कमेंट करो, आपको और समझना है। I think ये बहुत ही सिंपल फॉर्मेट में मैंने यहाँ पर एग्जांपल भी लिए हैं और मैंने आपको समझाया। आप साइट में जाके इसको और समझ सकते हो और I hope कि यहाँ तो आपको समझ में आया होगा। ओके, तो कमेंट करके डेफिनेटली बताइएगा कि आपको कैसा लगा वीडियो, और कोई क्वेरी हो तो आप मुझसे डेफिनेटली पूछ सकते हो। तो सी you in next.